हेलो गाइज, मैं निर्मल आप सभी का Computer Logy में स्वागत करता हूं। आज का मेरा टॉपिक है Tally Prime introduction. Basically Tally एक लोकप्रिय फाइनेंशियल अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है और टैली में बहुत ही इजी वे से हम अकाउंट मेंटेन कर सकते हैं। टैली को 1986 में टैली सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड द्वारा निर्मित किया गया था। अभी तक टैली के काफ़ी सारे वर्जन आ चुके हैं, जैसे Tally 7.2, Tally 8.1, Tally 9, Tally ERP 9। Tally ERP 9 के काफ़ी सारे रिलीज वर्जन है। अभी जो टैली का लेटेस्ट वर्जन चल रहा है वो है Tally Prime है। बेसिकली हम क्या करते हैं कि टैली में बहुत ही आसानी से हम अकाउंट मेंटेन कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं बहुत ही ईजी वे से। मोस्ट प्रॉब्ली जितनी भी कंपनीज होती हैं टैली को ही यूज करते हैं अपनी अकाउंट मेंटेन करने के लिए। टैली सीखने के बाद हम as a account assistant job कर सकते हैं। टैली में किसी भी कंपनी के में as a computer operator job कर सकते हैं। हम सीए फर्म में जॉब कर सकते हैं। बहुत सारी कंपनीज होती हैं आज की डेट में, तो टैली की हर जगह एंट्री होती है, तो इसीलिए इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। अब इसको हम ओपन करना भी सीखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, then search box पे यहाँ पे टैली टाइप करेंगे। जैसे ही टैली टाइप करेंगे, यहाँ पे ऊपर से देखो एक यहाँ पर हाईलाइट कर रहा है Tally Prime, उस पर क्लिक कर दोगे। जैसे ही आप Tally Prime पे क्लिक करोगे तो उसकी स्क्रीन शो करेगा। तो मेरा अपना मानना है, या मोस्ट प्रॉब्ली तो बहुत सारे लोग टैली यूज ही करते हैं, तो आज की डेट में अगर आपको टैली बहुत अच्छे से आता है तो आप अच्छा कहीं पे जॉब कर सकते हो, कंपनी में आपकी एक अच्छी पोजीशन हो सकती है, या आप पार्ट टाइम फुल टाइम कहीं पे भी जॉब कर सकते हो। ये इस टाइप से लुक होता है। देखो ये टैली का फ्रंट लुक है। और इसमें क्या होता है कि एजुकेशनल मोड टैली है। यहाँ पर देखो बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, continue in educational mode, use licence from network और reactive existing licence, active new new licence. इसमें क्या करेंगे हम हम अभी क्योंकि हम लर्नर हैं, हम सीख रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, कंटिन्यू इन एजुकेशनल मोड पे क्लिक करेंगे, क्योंकि एजुकेशनल मोड हमें एक फ्री ऑफ कॉस्ट पे हम उस पर सीख सकते हैं, क्योंकि अगर जो लाइसेंस वाले जितने भी टैली के वर्जन होते हैं वो हमें परचेज करने पड़ते हैं। इसमें हम एजुकेशनल मोड पे क्लिक करके जो हमारी बेसिक नीड्स होती हैं कंपनी में हम उतना लर्न कर सकते हैं। उसके बाद जब हम कंपनी पे जाते हैं तो हम वहाँ पर लाइसेंस वर्जन पे ही वर्क करते हैं, क्योंकि अगर हमें सारे ऑप्शन आ जाएंगे तो हमें फिर लाइसेंस वर्जन पे वर्क करने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। हम कंटिन्यू इन एजुकेशनल मोड पे क्लिक करेंगे। देखो इस तरीके से टैली का लुक होता है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सॉफ्टवेयर है गाइज। अगर आपको टैली नहीं आता है तो आज से ही शुरू हो जाओ, टैली सीखो, हर जगह यूज होता है। सपोज अगर आप अकाउंट स्ट्रीम से हो तो आपके लिए बहुत इजी है टैली सीखना, क्योंकि आपका बैकग्राउंड बहुत स्ट्रांग रहेगा, क्योंकि आपने अलेवन ट्वेल्थ में पूरा कॉमर्स की स्टडी की होगी। अगर आप आर्ट्स या किसी अदर स्ट्रीम से हो तो आपको सबसे पहले अपना थ्योरेटिकल मैनुअल अकाउंटिंग स्ट्रॉन्ग करना होगा, उसके बाद आप कंप्यूटराइज अकाउंटिंग भी बहुत इजी वे से कर सकते हो, क्योंकि टैली ही एक ऐसा सॉफ्टवेयर है अकाउंटिंग में जिसमें हम आसानी से कैलकुलेट करके रिकॉर्ड खुद कर लेता है। होने को ये काम एक्सेल के भी, एक्सेल पे भी हो जाएगा। अगर आपने देखा होगा, अगर आप टैली यूज कर रहे हो, आपने कहीं पे कैपिटल की एंट्री की, उसके बाद परचेज किया, सेल किया, सैलरी पेड किया, जो भी वर्क करते हो ऑटोमेटिकली उसकी बैलेंस शीट बन जाती है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बन जाता है और अदर वाउचर्स क्रिएट हो जाते हैं। हमें कुछ करना नहीं पड़ता, हम बस एंट्री करते हैं। लेकिन एक्सेल में अगर हमें करना पड़ेगा तो हमें हर चीज़ के लिए फॉर्मूला पुटअप करना होता है। यही अंतर है दोनों में। बहुत ये इंटरेस्टिंग है। सबसे ऊपर देखो Tally Prime का यहाँ पर एक छोटा सा इस टाइप से दिखा रहा है टाइटल बार में। ये मिनिमाइज बटन है, ये रिस्टोर डाउन है और ये क्लोज बटन है। और इसके नीचे ये कुछ फीचर्स शो कर रहा है जो यूजफुल फीचर्स हैं। यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर शो करता है। हमेशा जो फाइनेंशियल ईयर होता है वह अप्रैल से ही स्टार्ट होता है। और यहाँ पर नेम ऑफ कंपनी, अगर आप यहाँ पर कोई कंपनी बनाई हुई है तो यहाँ पे कंपनी शो करेगा। दीपक प्राइवेट लिमिटेड के नाम से हमने अभी कंपनी क्रिएट कर रखी है। Date of last entry show कर रहा है यहाँ पर। Gateway of Tally, gateway of Tally means इसी की हेल्प से हम टैली में अलग अलग फीचर यूज करते हैं, क्योंकि इसी से हम लेजर क्रिएट करते हैं, इसी से हम वाउचर एंट्री करते हैं, इसी से हम मतलब जितनी भी एंट्रीज होती है गेटवे ऑफ टैली के माध्यम से ही होती है। इंपॉर्टेंट फीचर हैं ये सारे। ओके, बहुत ही सिंपल मैंने आपको टैली का इंट्रोडक्शन दिया था। आगे भी मैं कोशिश करूंगा आपके लिए वाउचर एंट्रीज के वीडियो वीडियोज बनाऊंगा, तो प्लीज़ गाइज आप मेरे वीडियो प्रॉपर वॉच करो। मैं कोशिश कर रहा हूं आपको कुछ सिखाऊं जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। Okay guys, thank you.